मैसी 13.3 का लेटेस्ट अपडेट हमारे रेटमी के नोट 7 प्रो के लिए अवेलबल हो चुका है जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और इस वीडियो के अंदर आपको मैं कम्प्लेट डिटेल देना हूं कि क्या कुछ देशनी को मिल जाता है और कैसा है इसका गेमप्ले क्योंकि मैंने यहां पर गेमिंग भी टेस्ट किया है जो कि आपको वीडियो के एंट टक देशनी को मिलेगा अगर बात करें इसके अबाउट के सेशन की क्या हमें देशनी को मिलता है तो आपको देशनी को मिलता है मैसिक का एम डीबी लिम्टेट एडिशन जहा आफ़ी huge customization को लेके आता है और बिल्कुल ही latest feature के साथ आपको last देखनी को मिलता है जैसे कि हम अपने lock screen पर in करते हैं तो आपको यहाँ पर देखनी को मिलता है charging का animation जो कि flow glow and web का है जो कि हाली में EU के update के साथ देखनी को मिला था और इसका सारा customization और animation में आपको so किया था साथ साथ यहाँ पर जो clock format के साथ जो honor info मिलता है यह पहले limited थात्री से भी unlimited कर दिया गया है जो कि आपको mask में भी देखनी को मिल जाता है तब जितना चाहो उतना longer text यहाँ पर डाल सकते हो जो कि इस room के लिए plus point हो जाता है अगर आप इसे use करते हो तो वहाँ पर display को अगर हम in करते हैं तो नीचे को आपको देखनी को मिल जाता है animations और साथ यहाँ पर मिलता है control center notification जहाँ पर hide info toggle देखनी को मिलता है वहाँ पर बागे common option जो कि हमें UM मिलता है सेम उसी type से आपको यहाँ पर भी देखनी को मिल जाता है और notch hide करने का और individual का भी option आपको देखनी को मिलता है जो कि बिलकुली नीचे provide कर दिया गया है वहाँ पर यहाँ पर screenshot in any app का भी option दिखाई देता है यहाँ पर आपको face unlock और fingerprint का perfect response देनी को मिलता है जो कि कोई दिकत नहीं करता है और साथ आप यहाँ पर dual face unlock भी है जो यूज कर पाऊगे जो कि काफी plus point है और यहाँ पर अगर हम आते इसके standard setting के ओपर तो आपको यहाँ यहाँ पर search war provider भी मिलता है जो कि latest features है जहाँ पर गूगल का यहाँ बाइडिफॉल search war है जो रख सकते हो नेची कर फीर में मिल जाते हैं और यहाँ पर launcher change करने का option भी मिलता है और यहाँ पर home screen का UI है यह बिल्कुली आपको latest लोला देहने को मिलता है जहाँ पर आपको classic look के स तो wake up area मिल जाता है जहाँ पर kick wall के आप area को चेंज कर सकते हो अगर आपको गलत टेमपर लगाने के वजय से या पर किसी other problem से kick wall को access करने में problem आ रहा है तब उसके area को खुछ से जो change कर सकते हो उसके position को आप चेंज कर पाऊगे जो की काफी अच्छी बात है तो काफी टूल बॉक्स भी दिखाई देता है और साथ है latest game turbo भी जो कि आपको बहतरीन है जो experience right करेगा वहीं पर इसके अंटुटू के अगर हम बात करते हैं तो आपको काफी अच्छा-कासा score देखने को मिल जाता है अंटुटू का और यहले में gaming का भी experience आपको काफी बेटर मिलता ह है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी application में यहाँ पर install कर रखें वह सारे application आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं जो कि आप PIP mode के रूप में उसे यूज कर सकते हो और यहाँ पर यह Netflix वगरा Amazon Prime को भी support करता है क्योंकि 11 का support आपको मिल जाता है massive room को यूज करते हो आपको दिक्कत जगरा देखने को नहीं मिलता है वहीं पर यहाँ पर आपको option मिलता है stickers वगरा यानि कई सारे आप stickers वगरा apply कर सकते हो और आपने किसी वी wallpaper photos वगरा किलिक को है जो काफी ज़्यादा improve कर सकते हो बहतरीन सा look है जो यहाँ पर provide कर सकते हो वहीं पर हम slide की बा पहले बहुत कम countries add किये गए थे तो कई सारे नए countries add कर दिये गए जहां पर आपको चेंज करने में दिक्कत नहीं आएगा तो हमारा जो calculator है यह भी काफी ज़्यादा अपडेट हो चुका है और यहाँ पर जो आपको पहले से magics install नहीं मिलता है लेकिन अगर आप एक route users हो ता कोई भी problem देहने को नहीं मिलेगा आप इसलिए जो banking app वगरा है जो इस Chrome को यूज करते हुए यूज कर पाओ तो यह इसके लिए एक बड़ा plus point हो जाता है वहीं पर हम आते हैं इसके health app की उपर तो health app जो हमें देहने को मिल जाता है यह थोड़ा सा old है क्योंकि health app latest में कुछ emergency के info वगरा add किये गए थे बट इसके अंदर वह info आपको देहने को नहीं मिलता है तो उम्मीद करते हैं कि निए student में यह provide कर दिया जाएगा वहीं पे इसका जो theme store आपको देहने को मिलता है वो China theme store है यानि सारा Chinese theme वगर आपको देहने को मिलते हैं और कुछ ताइम पहले मै आपको जो top 5 Chinese theme के ऊपर एक video प्रोवाइड किया था जिसमें आपको यह बताया था कि किस तरीकी के आप Chinese theme को apply करके काफी अच्छा सा customization कर सकती हो तो आपने उस वीडियो को नहीं watch किया तो link आपको मिल जागा डिसके उसमें जहां सब उसे watch कर पाऊगे Gcam यहाँ पर अच्छे तरीके से काम करता है आपको कोई भी issue नहीं आता है अब एक नजर डाल लेते हैं PUBG की उपर कि क्या हमें graphics और setting और performance देखने को मिल जाता है यहाँ पर PUBG को यूज करते हुए तो यहाँ पर commentary मत करना PUBG gameplay को लेकर कि कोई भाई यहाँ पर जो भी आपको दिखाई देने वाला है वो एज नोब क्रेटरी का है जो देखने को मिलने वाला है यहाँ पर जो मैंने कुछ दिर play किया है मुझे hitting देखने को नहीं मिला है और काफी अच्छे setting पर है आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है अगर मैं यहाँ पर setting की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर graphics की ओपर देखने को मिलता है HD और फ्रेमेट यहाँ पर high पर जो कि इसका maximum level है gaming के लिए और यहाँ पर जो मुझे अच्छा का सा detail देखने को मिल गया है pub जी पर जो की काफी बेटर है और वैसे मैसिक रोम जो है हमेसे यहाँ है जो काफी अच्छा परफॉर्म करता है चाहे वह बैटी के लिए हो या गेमिंग के लिए हो या फिर स् से रिलेटेड तो मैं देख आपको यह रिव्यू पसंद आया होगा अगर अच्छा लगा है तो एक थमसब जरूर देना और फॉर्स टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्स्क्राइब किये ना मत जाना ताकि इस तरह के आपको information मिलती रहे और आप time to time up to date रह सको अपने Redmi के Note 7 Pro और और बाके दर डिवाइसे से रिलेटेड तो मिलते हैं गाइज नेक्ट वीडियो में कुछ खात और इंट्रेस्टिंग रोम्स के साथ तब तक लिए बाबाए